नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ Jyoti Srivastava. One nation one election की दिशा में मोदी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। कैबिनेट ने वन नेशन वन इलेक्शन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। सरकार विंटर सेशन में ये बिल लेकर आएगी। उससे पहले सभी पार्टियों के साथ बात करके इस मुद्दे पर आम राय बनाने की कोशिश करेगी। फिलहाल जो प्रस्ताव है उसके मुताबिक देश भर में दो फेज में चुनाव होंगे। पहले लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ कराए जाएंगे। इसके बाद सौ दिन के अंदर ही स्थानीय और पंचायतों के चुनाव होंगे। लेकिन सरकार के इस फैसले का अभी से विरोध होना शुरू हो गया है। कांग्रेस, उद्धव ठाकरे की शिवसेना, शरद पवार की एन सी पी, इसके अलावा सपा, आर जे डी के साथ ही तमाम विरोधी दल इस वन नेशन वन इलेक्शन का विरोध कर रहे हैं। खैर, ये बातें तो है प्रस्ताव की। ऐसे में अब जानते हैं कि सरकार को इसे लागू करने के लिए कौन कौन सी परीक्षाएं देनी होंगी। साथ ही ये भी जानते हैं कि सत्ता पक्ष और विपक्ष का इस पर क्या कहना है। मोदी कैबिनेट ने एक देश एक चुनाव के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसे दो चरण में लागू करने का प्लान है। पहले चरण में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ होंगे। इन चुनावों के बाद सौ दिन के भीतर स्थानीय चुनाव यानी पंचायत और निगम के चुनाव होंगे। चुनावों के लिए एक वोटर लिस्ट होगी। सरकार का कहना है कि इसको लागू करने के लिए एक क्रियान्वयन समूह बनाएगी। प्रस्ताव को मंजूरी मिलने के बाद अब लोगों के जहन में कुछ सवाल हैं। पहला सवाल है, देश में किस तरह से वन नेशन वन इलेक्शन लागू होगा? समय से पहले भंग हुई लोकसभा और विधानसभा तो क्या होगा? तो आपको बता दें कि उच्च समिति ने अपनी रिपोर्ट में इसे लेकर सिफारिशें की थी कि लोकसभा और राज्य विधानसभा अपनी पहली बैठक के लिए नियत तारीख से पांच साल की अवधि से पहले ही भंग कर दी जाती है, तो सदन या राज्य विधानसभा को पुनर्गठित करने के लिए मध्यावधि चुनाव होंगे। मगर मध्यावधि चुनाव में गठित सदन या राज्य विधानसभा का कार्यकाल उसके कार्यकाल की शेष असमाप्त अवधि के लिए होगा। इस तरह पांच साल बाद लोकसभा और सभी राज्य विधानसभाएं एक ही समय में अपने कार्यकाल के अंत तक पहुंचेंगी। ऐसे में एक साथ चुनाव होंगे, लेकिन प्रस्ताव को तो कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, मगर सरकार के सामने अभी कई चुनौतियां हैं। इसमें सबसे बड़ी चुनौती है दो तिहाई बहुमत। सरकार की ओर से कहा गया है कि सैंतालीस पार्टियों में पंद्रह को छोड़कर सभी ने इसका समर्थन किया है। वहीं जहां एक तरफ वन नेशन वन इलेक्शन का प्रस्ताव रखकर मोदी सरकार ने अपना पहला कदम चल दिया, तो वहीं बाकी के राजनीतिक दलों ने भी अपना स्टैंड लिया है। जी हां, वन नेशन वन इलेक्शन पर कांग्रेस ने साफ तौर पर विरोध किया है। वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती ने एक्स पर पोस्ट करके कैबिनेट के इस प्रस्ताव का समर्थन किया है, लेकिन सपा ने अपना सस्पेंस बनाते हुए सरकार से कई सवाल किए हैं।
इसके लिए सपा मुखिया अखिलेश यादव ने एक्स पर एक लंबा चौड़ा पोस्ट किया। उसमें सरकार से कई सवाल पूछे, लेकिन उनकी पोस्ट में कहीं भी ये नहीं लिखा था कि वो समर्थन कर रहे हैं या विरोध कर रहे हैं। लेकिन इस मुद्दे पर कांग्रेस ने अपना स्टैंड क्लियर कर लिया है। पार्टी के अध्यक्षों से लेकर सभी नेताओं ने वन नेशन वन इलेक्शन का विरोध किया। वहीं आम आदमी पार्टी ने वन नेशन वन इलेक्शन का पूरी तरह से विरोध किया है। फिलहाल सरकार की ओर से तो यही कहा जा रहा है कि हम इसी टर्म में इसको लागू करेंगे, आम सहमति बनाने की कोशिश करेंगे, कमेटी की सिफारिशों पर देश में अलग अलग मंचों पर चर्चा होगी। ऐसे में अगर सभी की सहमति हो जाती है तो आने वाले समय में देश में बड़ा बदलाव होगा, खासकर राजनीतिक तौर पर। यह बिल आगामी शीतकालीन सत्र में आ सकता है। हालांकि सरकार के सूत्रों का कहना है कि इतनी जल्दी बिल लाने को लेकर सरकार पर कोई दबाव नहीं है। खैर, इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.